नमस्कार, आप देख रहे हैं kelanchal times और मैं हूं आपके साथ सपना ठाकुर। पश्चिम बंगाल, बिहार के बाद अब इंडिया गठबंधन उत्तर प्रदेश में भी टूट के कगार पर दिख रहा है। खबर है कि आरएलडी और समाजवादी पार्टी के बीच गठबंधन टूट सकता है। सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि आरएलडी विधायक दिल्ली बुलाए गए हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा सत्र खत्म होने के बाद आरएलडी के विधायक दिल्ली जाएंगे, जहां आरएलडी मुखिया जयंत चौधरी उनसे गठबंधन को लेकर चर्चा करेंगे। BJP और आरएलडी का मथुरा और मुजफ्फरनगर सीट पर पेच सुलझते ही गठबंधन का आधिकारिक ऐलान भी हो सकता है। हालांकि BJP तीन सीटें आरएलडी को देने को तैयार है। BJP आरएलडी को कैराना, बागपत और अमरोहा देने को तैयार है और इसके अलावा आरएलडी को निगम बोर्ड, आयोग और मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि आरएलडी की sapa से मुजफ्फरनगर, कैराना और बिजनौर सीट पर बात उलझी हुई थी। sapa कैराना, मुजफ्फरनगर और बागपत में अपने प्रत्याशी आरएलडी के सिंबल पर उतारने की बात कह रही थी और इसी बात पर दोनों के बीच बात बिगड़ी। गौरतलब है कि समाजवादी पार्टी की तरफ से रालोद को सात सीटें देने की बात कही गई है। हालांकि वे सीट कौन सी है, इस पर सस्पेंस बरकरार है। रालोद में इस बात को लेकर नाराजगी देखने को मिली थी। हालांकि BJP से गठबंधन को लेकर रालोद की तरफ से खंडन भी आया है। रालोद के राष्ट्रीय प्रवक्ता रोहित जाखड़ ने वीडियो मैसेज जारी कर कहा कि BJP से गठबंधन की बात अफवाह है। उन्होंने कहा कि रालोद BJP के खिलाफ लड़ाई लड़ता रहा और लड़ता रहेगा। इंडिया गठबंधन के तहत जो सीट तय हुई थी उन पर गठबंधन की तरफ से रालोद चुनाव लड़ेगा।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।